नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। दोस्तों, एक बार फिर आपके लिए एक और नई महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आपके सामने हाजिर हो गए हैं। जैसे कि दोस्तों आप नोटिफिकेशन में देख पा रहे हैं, सरकार ने भेजे खाते में पैसे। निन्यानवे हज़ार लाभार्थियों के बैंक खाते में पाँच सौ पाँच सौ रुपये ट्रांसफ़र किए गए हैं। और दोस्तों सिर्फ केवल इन्हीं लोगों के खाते में ट्रांसफ़र किए गए हैं, इन्हीं लोगों को लाभ दिया गया, बाकी को नहीं दिया गया है। अब दोस्तों बाकी को क्यों नहीं दिया गया है, क्या कारण है और वे व्यक्ति कौन है जो सिर्फ इन लोगों के खाते में ही पैसे ट्रांसफ़र किए गए हैं, यह सभी जानकारी आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले हमारा आपसे यहाँ पर एक छोटा सा निवेदन है, यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें बहुत सारा मोटिवेट मिलता है, जिससे हम प्रेरित होते हैं आपके लिए नई नई जानकारी लाने के लिए। दोस्तों यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो sarkariyojana का नोटिफिकेशन है, जानकारी है, सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सकें। चलिए दोस्तों अब हम यहाँ पर वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं और आपको सभी जानकारी डिटेल वाइज में बताते हैं। जो कोई व्यक्ति असंगठित क्षेत्र में कार्यरत हैं और उन्होंने अपना श्रमिक कार्ड बनवाया हुआ है तो सरकार उन सभी के खाते में पाँच सौ पाँच सौ रुपये समय समय से बैंक खाते में ट्रांसफ़र कर रही है। जानकारी के लिए आपको बता दें कि सरकार ने असंगठित क्षेत्र के मजदूरों को लाभवंती करना शुरू कर दिया है। जिन व्यक्तियों ने ई श्रम पंजीकरण करा लिया है उन मजदूरों के बैंक खातों में रकम पहुंचना शुरू कर दिया गया है। लोगों के बैंक खातों में पाँच सौ पाँच सौ और एक एक हज़ार रुपये पहुंचाने लगे हैं। त्यौहार से पहले और पिछले महीने भी बैंक खाते में रुपये भेजे जा चुके हैं, जिसके बाद से मजदूरों के चेहरे पर खुशी छलकती नजर आ रही है। जिले में श्रमिक दोस्तों जिले में श्रम विभाग के अंतर्गत ई श्रम पंजीकरण चल रहे हैं। नवंबर के महीने से ही ई श्रम पंजीकरण होना शुरू हो गए थे, जिसके बाद अब तक जिले में चौदह लाख से अधिक लोग ई श्रम पंजीकरण करवा चुके हैं। जनपद के लिए शासन से सत्रह लाख पचास हजार का लक्ष्य दिया गया था, जिसके सापेक्ष करीब चौदह लाख संख्या पार हो गई है। ई श्रम पंजीकरण से असंगठित क्षेत्र के मजदूरों को आपदा राहत कोष का धन एवं sarkariyojana से मिलने वाली धनराशि मिलना शुरू होगी।
फिलहाल 500-500 रुपये महीने के हिसाब से बैंक खाते में भेजे जाने थे। सरकार का यह कहना था कि यह रुपये चार महीने के लिए भेजने थे। अब तक किसी के खाते में दोस्तों, अब तक किसी के खाते में तो एक एक हज़ार रुपये दोनों ही किस्त श्रमिकों के बैंक खाते में पहुँच गई है, तो कुछ खाते में पाँच सौ पाँच सौ रुपये करके भेजे गए हैं। पहली किस्त फरवरी और दूसरी किस्त मार्च में बैंकों में भेजी गई है। बता दें कि जिले में पंजीकरण जरूरी चौदह लाख हो गए हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल में पहली बार शासन ने निन्यानवे हज़ार लोगों के बैंक खातों को उठाया है, जिसमें सरकार की तरफ से रुपए भेजे गए हैं। सरकार ने एक एक हज़ार रुपये का लाभ देने के लिए ई श्रम पंजीकरण योजना शुरू की है। इसको लेकर जिले का हर एक तीसरा व्यक्ति मजदूर बन गया है। आंकड़ों के मुताबिक बता दें, बात करें तो जनपद की आबादी 36 लाख है, जिसमें करीब 28 लाख लोग बालिग हैं और 8 लाख से अधिक नाबालिग व बच्चे हैं। इन आंकड़ों के बीच अब तक जनपद से चौदह लाख बयालीस हज़ार लोग अपना श्रमिक पंजीकरण करवा चुके हैं। इसलिए आंकड़ों में तीसरा दोस्तों, इसलिए आंकड़ों में हर तीसरा व्यक्ति मजदूर बन गया है। बहुत से लोग ऐसे हैं, उन्हें अभी तक नहीं पता है कि यह e-shramcard किन लोगों का बनाया जा रहा है। जो व्यक्ति असंगठित क्षेत्र में कार्यरत हैं, कार्यरत नहीं है, मजदूर नहीं है, वह भी पाँच सौ पाँच सौ और हज़ार रुपये के लालच में आकर अपना श्रमिक कार्ड बनवा रहे हैं। इन सभी चीज़ों को देखते हुए सरकार उन लोगों का श्रमिक कार्ड रिजेक्ट कर रही है, रद्द कर रही है, जो श्रमिक व्यक्ति नहीं है। सरकार का कहना है कि सिर्फ उन्हीं खातों में धनराशि ट्रांसफ़र की जाएंगे जो असंगठित क्षेत्र में रहने वाला व्यक्ति है, कार्यरत है और उनका श्रमिक कार्ड ठीक प्रकार से बना हो, कोई गलती ना हो। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार यह थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। यदि जानकारी को लेकर आपके मन में कोई भी सवाल है, कोई भी डाउट है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर हमसे पूछ सकते हैं, आपके सभी सवालों का जवाब दिया जाएगा। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप हमारी दी हुई जानकारी का लाभ भी सबसे पहले उठा सकें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।